6.4.7 लाइसोसोम। कोशिकाओं में कुछ ऐसे पदार्थ पाए जाते हैं जो पूरी कोशिका के लगभग सारे पदार्थों को नष्ट करने की क्षमता रखते हैं। प्रश्न यह है कि फिर ये पदार्थ उस कोशिका को नष्ट क्यों नहीं करते? यह पहेली तब सुलझी जब लाइसोसोम की खोज हुई। यह स्पष्ट हुआ कि ऐसे सारे विनाशकारी पदार्थ लाइसोसोम नामक थैलियों में भरे होते हैं और साधारण परिस्थिति में कोशिका के शेष पदार्थों के संपर्क में नहीं आते। अब आप समझ ही गए होंगे कि जैसे ही कोशिका में हानिकारक पदार्थ बनते हैं, लाइसोसोम उसे प्रायः नष्ट कर देते हैं। कभी-कभी विशिष्ट परिस्थितियों में लाइसोसोम फट जाते हैं और उनमें भरे एंजाइम पूरी कोशिका को पचा डालते हैं। इसलिए लाइसोसोम को सुसाइडल बैग या आत्मघाती झोला भी कहते हैं। कोई कोशिका पूर्ण रूप से रोगग्रस्त हो गई हो तो लाइसोसोम की क्या भूमिका होगी? 6.4.8 रिक्तिकाएँ, वैक्यूलस। दर्शाए गए चित्र में पादप कोशिका का कौन सा अंग बहुत बड़ा सा दिख रहा है? कोशिका द्रव्य में तरल पदार्थ से भरी कुछ गोलाकार थैली नुमा रचनाएँ पाई जाती हैं, जिन्हें रिक्तिकाएँ कहते हैं। जंतु कोशिकाओं में ये रचनाएँ छोटी-छोटी होती हैं। रिक्तिकाओं में कुछ पदार्थों का संग्रहण होता है।